आप सभी का स्वागत है। ट्रेंच व रिंग पिट विधि का यह मॉडल अभी प्रदर्शित किया गया था, जिसमें बहुत अच्छे तरीके से इसका प्रदर्शन किया गया। हमारे प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री जी उत्तर प्रदेश ने इसका अवलोकन किया, जिससे वहाँ पर जो महिलाएँ जिन्होंने इस गन्ने की पौध को उत्पादित किया था, महिला स्वयं सहायता समूह, वो बहुत ज़्यादा खुश हुए। उनको लगा कि हमारे काम को भी इस स्तर से इतने अच्छे तरीके से देखा जा रहा है और इससे जहाँ एक और सरकार के प्रयास से महिलाओं को रोज़गार मिल रहा है, वहीं ऐसी गन्ने की प्रजातियाँ जिनका गन्ना बीज हम बहुत ज़्यादा नहीं दे सकते हैं, इस विधि से गन्ना बीज का जो हमारा डिस्ट्रीब्यूशन है, जो किसानों तक पहुँचाने का एक तरीका है, वह पहुँचाया जा सकता है। इस स्टॉल में शुरुआत से लेकर के यह दिखाया गया कि किस तरीके से बर्मी कंपोस्ट के बाद कोकोपिट और जो हमारी dry soil, sandy loam soil है, उसका मिश्रण बराबर भाग में मिला करके और गन्ने के एक एक टुकड़े ऊपर की तरफ रख करके और फिर इसको उसी मिश्रण से ढक करके और ये जो हमारी ट्रे हैं इनको स्टैक में रख करके और फिर 21 से 25 दिन बाद लगभग गन्ने की पौध ये तैयार हो जाती हैं। और एक गन्ने की जो पौध है हमारी, इसकी कीमत लगभग तीन रुपये होती है और इससे डेढ़ रुपये लगभग प्रति पौध जो महिला स्वयं सहायता समूह हैं इनको बचत हो जाती है। इस स्टॉल को बहुत लोगों ने देखा, सभी माननीय विधायकगण ने देखा और साथ ही में पुलिस के जो अधिकारी हैं, जो हमारे और अधिकारी हैं सिविल सर्विस के, उनके द्वारा देखा गया, बहुत किसानों के द्वारा देखा गया और सबने इस स्टॉल की एक तरीके से बहुत प्रशंसा की। क्योंकि इस स्टॉल में रिंग पिट विधि का प्रदर्शन किया गया था कि रिंग में किस तरीके से गन्ने को लगा करके और यहाँ आप देखें किस तरीके से रिंग का यहाँ प्रदर्शन किया गया कि रिंग में गन्ने को लगा करके और अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। साथ में सफसली खेती, एक तरफ इसमें गोभी का प्रदर्शन किया गया, बीच में यहाँ देखिए मूली का प्रदर्शन किया गया था और दूसरी तरफ आप ये देखेंगे कि जो इनको लाइन से जोड़ने का एक काम है, जोड़ करके या हम ड्रिप इरिगेशन लगा करके और सिंचाई का काम भी बेहतर तरीके से कर सकते हैं। जो गन्ने की पौध थी उसको नाली में लगाया गया था और नाली में लगा करके ये प्रदर्शित किया गया कि अगर हम गन्ने की पौध को डेढ़ फीट की दूरी पर लगा दें और लाइन से लाइन की दूरी पाँच फीट रखें तो गन्ने का उत्पादन बेहतर होगा और इस तरीके से जो महिला स्वयं सहायता समूह है हमारे, इनको एक तरीके से रोज़गार मिल जाएगा। यानी दो लोगों को फ़ायदा होगा। एक ओर किसानों को जहाँ फ़ायदा होगा, गन्ने का उत्पादन उनका बढ़ेगा, वहीं दूसरी ओर महिलाओं को घर बैठे रोज़गार मिल जाएगा। यानी हम दोनों को बेहतर काम दे पाएँगे और इससे उत्पादकता बढ़ेगी गन्ने की। और जो बीज की हमारी लागत है, बीज की खपत है, वह हम कर पाएँगे। गन्ने का बीज हमारा स्वस्थ हो पाएगा और खेत की तैयारी में जो पानी ज़्यादा लगता है वह भी हम एक तरीके से कम कर पाएँगे। और इसके साथ साथ जो फर्टिलाइज़र का शेड्यूल है, यानी अगर हम ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र्स हमारे पास कम हैं तो केवल अगर रिंग में हम खेती कर रहे हैं तो केवल इसी रिंग पिट में डाल करके और फर्टिलाइज़र ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र्स हम गन्ने को दे सकते हैं, जिससे बैलेंस न्यूट्रिशन होगा और गन्ना हमारा बेहतर तरीके से चलेगा। बर्मी कंपोस्ट की जहाँ तक बात है, हम एक वीडियो बर्मी कंपोस्ट पर भी बनाएँगे। हमारे किसान रितेश सिंह जी हैं जो बरसड़ा गांव के हैं, इनको द्वारा बड़े पैमाने पर बर्मी कंपोस्ट का उत्पादन किया जा रहा है। करीब एक दिन में कुछ दिनों के बाद इनका करीब एक दिन में करीब 200 कुंटल तक बर्मी बर्मी कंपोस्ट ये दे पाएँगे। और इस बर्मी कंपोस्ट को अगर हम कोकोपिट के स्थान पर पौध उगाने के लिए प्रयोग करते हैं तो इससे हमारी जो गन्ने की पौध उगाने की लागत है उसको हम काफ़ी हद तक कम कर ले जाएँगे। यहाँ पर गन्ना प्रजातियों का भी प्रदर्शन किया गया था, जिसमें सी ओ पंद्रह जीरो तेईस, कोसा तेरह दो सौ पैंतीस, सी ओ एक सौ अट्ठारह, चौरानवे एक सौ चौरासी, सी ओ एल के चौरानवे एक सौ चौरासी गन्ने की प्रजातियों का यहाँ पर प्रदर्शन किया गया। साथ ही में सी ओ अट्ठानबे जीरो चौदह का भी प्रदर्शन किया गया। तो ये पौध जो आप देख रहे हैं ये अट्ठाईस सितंबर की पौध थी। इस तरीके से जो हमारे बट कटर हैं इनका भी प्रयोग किया गया। यहाँ देखें आप कि बीज उपचार का भी प्रदर्शन किया गया था, मिश्रण है, कोकोपिट है और इसके बगल में बर्मी कंपोस्ट है। बड़ी उत्सुकता से लोगों ने इस मॉडल को देखा। हमारे देखिए पुलिस के जो अधीक्षक हैं यहाँ पर एडिशनल एसपी साहब हैं, इन्होंने भी इस स्टॉल को आकर के और भ्रमण किया था। माननीय मुख्यमंत्री जी के आने से स्टॉल की जो गरिमा है वह बढ़ गई और यहाँ पर जितने लोग इस काम में लगे हुए हैं वह इससे बहुत उत्साहित हुए हैं और बेहतर अच्छा काम लोग कर पाएँगे। इससे इस बात की प्रेरणा हम सभी को मिलती है। माननीय विधायक जी हैं हमारे मेहनौन के और कटरा बाज़ार के, इनके द्वारा भी बहुत जानकारी यहाँ पर प्राप्त की गई किस तरीके से गन्ने की पौध का उत्पादन हम कर सकते हैं और कैसे किसान, ये हमारे माननीय कैबिनेट मंत्री जी हैं, उनके द्वारा भी इसका जो अवलोकन किया गया।
और साथ ही में अगर आप देखेंगे कि हमारे माननीय विधायक सदर और माननीय विधायक सदर श्री प्रतीक भूषण जी हैं और जो जिला पंचायत के अध्यक्ष हैं श्री मधुकर मिश्रा जी, वह भी इस स्टॉल पर आए, उन्होंने भी काफ़ी जानकारी प्राप्त की है। इस तरीके से हाँ हमारे जो जनप्रतिनिधि हैं, इनके यहाँ पर आने से हमारी जो बात है अच्छा गन्ना उत्पादन की, महिलाओं के गन्ना उत्पादन में भागीदारी की, इस बात को दूर तक और गाँव तक आसानी से पहुँचाया जा सकता है, जिससे हमारी योजनाओं में इसका एक तरीके से ये देखा जाए कि हमारा जो राजनीतिक एक परिवेश रहता है, उससे काफ़ी योगदान मिलता है। उस तरीके से योजनाओं को फ्रेम किया जाता है ताकि लोगों को फ़ायदा हो सके। इन सभी महानुभावों के स्टॉल को देखने से हमें उम्मीद है कि और अच्छा बेहतर हम लोग इस काम में आगे कर पाएँगे। किसान भाइयों, जहाँ तक हमारी ये बात है कि गन्ने की जो अभी तक हम बुआई करते थे तीन आँख के टुकड़े से और दो आँख के टुकड़े से, उसको बंद करके अगर हम इस तरीके से गन्ने की पौध लगा लें और पौध लगा करके फिर गन्ने का उत्पादन करें तो ज़्यादा अच्छा उत्पादन मिल सकता है। बस इसमें ये ध्यान रखना है कि पौध बहुत ज़्यादा लेट यानी जब टेम्परेचर कम हो जाए तब नहीं लगाना है और जब बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ने लगे तब नहीं लगाना है। अगर हम पौध को सितंबर में और अक्टूबर में लगा लें तो ज़्यादा बेहतर है। इसी तरीके से फरवरी में लगा लें और 10 मार्च तक लगा लें तो ज़्यादा अच्छा उत्पादन मिलता है। बहुत देर से न लगाएँ। अब हम यहाँ पर ये भी बता देना चाहते हैं कि पौध की दूरी हमारे यहाँ क्या रखनी चाहिए। यहाँ पर आप पौध की दूरी अभी चूँकि टेम्परेचर थोड़ा सा कम होने जा रहा है, एक फीट रखें और लाइन से लाइन की दूरी साढ़े चार फीट रखें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।